The case is the frozen shoulder. So daily आमतौर पे देखते होंगे मैक्सिमम लोग हैं जो अपने शोल्डर स्टिफनेस से सफर करते हैं। It means उनको अपना हाथ उठाने में, कंधे के ऊपर लेके जाने में काफी तेज पेन उनको होता है और काफी स्टिफनेस होता है। सो सामने लेके जाना, साइड में करना या बैक में लेके करना काफी तकलीफ देह उनके लिए हो जाता है। तो घर के जो भी छोटे मोटे काम हैं या ओवरहेड एक्टिविटीज होती है वो उनकी हैम्पर कर जाती है, उनको डिफिकल्टीज होती है। जैसे नहाने के बाद बदन पोंछना है तो हाथ उठ नहीं रहा है, कंघा करना है तो नहीं कर पा रहे हैं, शर्ट पहनना है तो ठीक से नहीं कर पा रहे हैं। तो इसका एक्चुअल कॉजेस क्या होता है? सो मेन जो कॉजेस होता है इसका, सपोज किसी का फ्रैक्चर हुआ है कहीं अगर अपर लिम्ब में, that is suppose आपके क्लाविकल बोन का या ह्यूमरस बोन का, तो फ्रैक्चर के बाद चूंकि ज्वाइंट को इमोबिलाइज किया जाता है तो उसके बाद सेकेंडरी कॉम्प्लिकेशन में ये केस डेवलप हो सकता है। मेडिकली बेसिकली इसका एग्जैक्ट रीजन अभी तक अननोन है क्यों होता है, बट मोस्टली जो पेशेंट डायबिटिक से पहले सफर कर रहे हैं उसमें ये केस ज्यादा देखने को मिलता है। ओके, इसके अलावा सपोज किसी को पार्किंसंस हो गया है या उसको पेशेंट को पैरालिसिस हो चुका है, ऐसे लोग को भी होता है। और मोस्ट होता है जिनका भी लाइफ स्टाइल काफी सेडेंटरी होता है। It means office job में है, हमेशा अपने हाथ को ऐसे रख के काम करते हैं। It means daily routine में कभी भी हाथ उठाने वाला काम नहीं करते हैं, चाहे वो हाउसवाइफ हो या कोई भी एम्प्लॉय हो या स्टूडेंट हो। ओके, सो नॉर्मली तो ये 40 इयर्स के बाद डेवलप होता है, बट आज के सिनेरियो में लोग का कम एज में भी देखने को मिल रहा है कि 35 के हैं, 30 प्लस में है, उनको भी ये केस डेवलप हो रहा है। सो कुछ और रीजंस हैं, जैसे लगातार एसी में बैठना। सो एसी में बैठने से क्या होता है, आपका जो बेसिकली जो नर्व होता है वो अफेक्टेड होते हैं, मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन कम होता है और उसमें अगर आप मूव नहीं कर रहे हैं तो स्टिफनेस का चांसेस ज्यादा बढ़ जाता है केस में। सो एसी भी बड़ा कॉमन फैक्टर है इस केस में आज के टाइम में। और जो भी चेयर बाउंड जॉब कर रहे हैं उनका हाथ अगर हमेशा इस पोस्चर में रहता है, कभी उसको एक्सरसाइज नहीं करते हैं, मूव नहीं करते हैं, सो ऐसे लोग ज्यादा इसमें सफर करते हैं। ओके, ये कुछ कॉमन फैक्टर हो गए। अब मैं स्ट्रक्चर दिखा रहा हूं आपको। ये बेसिक आपका शोल्डर ज्वाइंट का स्ट्रक्चर है। हमारे बैक में जो एक बड़ा सा बोन होता है that is known as scapula, और ये आपका जो अपर का बोन है that is the humerus. इन दोनों के बीच में एक आपका लेयर होता है, उसको हम कैप्सूल्स बोलते हैं। सो कैप्सूल बेसिकली दो लेयर का बना होता है और जब भी हम अपने शोल्डर को मूव करते हैं ये एक दूसरे में से ग्लाइड करते हैं। But in case of frozen shoulder क्या होता है, ये दोनों लेयर आपस में से उनका एडेशन हो जाता है, आपस में चिपक जाते हैं। तो इनके चिपकने से क्या होता है कि अब आपका मूवमेंट जो आपका होगा वो कंप्लीट रेस्ट्रिक्टेड होता है। ओके, सो नॉर्मली क्या होता है, जब आप अपने हाथ को सपोज ऐसे बाहर उठा रहे हैं तो यहाँ पे इसके मूवमेंट का 2:1 का रेशियो होता है, that is known as normal glenohumeral rhythm होता है वो, ठीक है। तो जब भी सपोज आप बाहर लेके जा रहे हैं तो जितना भी एंगल मूव कर रहे हैं, सपोज आपने 30 डिग्री का एबडक्शन किया, बाहर लेके गए, सो वहां पे दो पार्ट होगा ह्यूमरस का और वन पार्ट होगा स्कैपुला का।
ओके, तो 30 डिग्री में 20 डिग्री होगा ह्यूमरस का और 10 डिग्री आपका होगा स्कैपुला का मूवमेंट। बट इस केस में क्या होता है, ये चूंकि ज्वाइंट आपका स्टिफ हो गया है यहाँ पे, ओके, तो ये जो रिदम होता है ये लॉस हो जाता है, इनफैक्ट ये आपका रिवर्स हो जाएगा। सो अभी क्या है, जब मैं हाथ को बाहर लेके जा रहा हूं उसके बाद स्कैपुला टर्न कर रहा है। बट इस केस में क्या होता है, पेशेंट को अब अगर बोलेंगे हाथ बाहर लेके जाने के लिए तो वो क्या करेगा, पहले ऐसे कंधे को उठाएगा, उसके बाद ट्राई करेगा इसको ऐसे बाहर लेके जाने का। ओके, सो हम क्या देख रहे हैं, पैटर्न जस्ट आपका रिवर्स हो गया है कि पहले आपका जो स्कैपुला बोन है वो अपवर्ड मूव कर रहा है, उसके बाद आपका ह्यूमरस बोन है वो बाहर की तरफ जा रहा है। ओके, सो अब इस केस के बता रहा हूं कि तीन स्टेज होते हैं। जो पहला स्टेज आपका होता है उसको कहते हैं हम freezing stage. So freezing stage में स्ट्रक्चर आपका कंप्लीट स्टिफ हो रहा है और हाईली पेनफुल होता है पेशेंट के लिए। पेशेंट का मेन कंप्लेन होता है कि सर मुझे काफी तेज पेन हो रहा है शोल्डर में किसी भी मूवमेंट को करने में। ये लगभग आपका जो स्टेज होता है 4 to 6 month का होता है और in fact due to pain जो पेशेंट है अपने कंधे का मूवमेंट बंद कर देते हैं, उसके बाद सारे जो आपके स्ट्रक्चर है, मसल्स हैं, वो यहाँ पे स्टिफ होना शुरू हो जाते हैं। It means अगर आम भाषा में क्या है तो कंधे का जो जकड़न है वो बढ़ता चला जाता है। ओके, इसके बाद इसको पेशेंट को ड्यू टू पेन जो है चलाना बंद कर देता है, then finally stiffness हो गया। उसके बाद नेक्स्ट स्टेज आपका होता है फ्रोजन स्टेज का। सो फ्रोजन स्टेज में पेन का लेवल थोड़ा कम हो जाएगा, लेकिन जो स्टिफनेस होता है वो ज्यादा ग्रो करता है। ये लगभग स्टेज आपका 8 से 9 महीने का रहता है। जो लास्ट स्टेज होता है वो that is known as thawing stage. So thawing stage में क्या होता है, आपका पेन सबसाइड हो जाता है लेकिन स्टिफनेस काफी हद तक बढ़ चुका होता है। ये नॉर्मली आपका 6 मंथ से लेकर 2 इयर्स तक स्टेज होता है, तो पेशेंट को पेन नहीं करेगा इसमें, लेकिन जब भी अपना कुछ भी काम करने के लिए हाथ को उठाना चाहेगा उसको डिफिकल्टी होती है, उसका रेंज ऑफ मोशन जो शोल्डर का होता है वो अफेक्टेड होता है। सो नॉर्मली हम लोग शोल्डर को क्या क्या मूवमेंट करते हैं, आगे की ओर लेके जाते हैं, this is known as shoulder flexion. पीछे की ओर लेके जाते हैं, known as shoulder extension. Side में लेके जाते हैं, that is abduction. अंदर लेके जाते हैं, that is adduction. अगर इसको हम अंदर घुमा रहे हैं अपने हाथ को, this is the internal rotation. अगर बाहर लेके जा रहे हैं, that is the external rotation. Okay, so starting में कोई एक जैसे सपोज एबडक्शन है या एक्सटर्नल रोटेशन है वो अफेक्टेड होगा, then gradually जो फ्लेक्शन है आगे करने के मूवमेंट है वो अफेक्टेड होता है, then after some time सारे मूवमेंट उसके अफेक्टेड हो सकते हैं। पेशेंट अपने हाथ को पीछे ला नहीं सकता है, कंधा नहीं कर सकता है, ठीक है। सो डेली एक्टिविटीज उसका अफेक्टेड हो जाता है। तो इसके लिए मेडिकल में क्या है, डॉक्टर्स आपको पेन किलर भी देते हैं और कुछ केसेस में आपको इंजेक्शन लगाया जाता है हाइड्रोकॉर्टिसोन का, तो वो बस आपको पेन में रिलीफ करता है, बट आपका जो रेंज ऑफ मोशन है वो कभी उसको नॉर्मलाइज नहीं कर सकता है। इवन इंजेक्शन का जो इफेक्ट होता है हार्डली आपका 2-3 मंथ तक होता है, ठीक है। तो इस केस में फिजियोथेरेपिस्ट का बड़ा ही अच्छा इंपॉर्टेंट रोल होता है। अगर आपको नहीं मालूम है तो आप अपने जो नियर बाय अच्छे फिजियो हैं उनसे कॉन्टैक्ट करें। अगर उसको ठीक से आप नहीं कर पा रहे हैं तो फिजियो काफी आपको हेल्प करेंगे, ठीक है। Because इसका दो ही आपका तरीका है ठीक करने का, या तो एक्सरसाइज करें और हीटिंग करें। सो पेन के लिए हमें हीट से काफी आराम मिलता है और जब एक्सरसाइज करते हैं सारे स्ट्रक्चर आपके मूव करते हैं, then आपका रेंज ऑफ मोशन इंक्रीज करेगा। तो अब यहाँ दो फैक्टर है, पेन और स्टिफनेस। तो हमें सबसे पहले फोकस करना होता है स्टिफनेस पे, because जब तक स्टिफनेस बना आपके ज्वाइंट में तब तक हम पेन को कम नहीं कर सकते। अभी आपको पेन कम लग रहा है, बट जैसे इसको उठाने की कोशिश कर रहे हैं ड्यू टू स्टिफनेस आपका पेन बढ़ जाता है। तो हमें किसी एक को सेक्रीफाइस करना होता है। सो हम पहले ट्राई करते हैं रेंज ऑफ मोशन को अचीव करने के लिए, because हम पेन को कंट्रोल करने के लिए हमारे पास बहुत सारे मोडालिटीज हैं। शॉर्ट वेव है, टेंस है, हॉट पैक है, IFT है। ओके, इनके हेल्प से हम पेन को कम कर सकते हैं। लेकिन एक बार अगर आपका कंधा खुल जाता है तो पेशेंट के लिए काफी उसमें आरामदायक जो स्थिति होती है वो हम यहाँ पे रिगेन कर सकते हैं। ओके, सो आज मैं आपको कुछ सिंपल एक्सरसाइज गाइड कर रहा हूं जिसको आराम से घर पे बैठ के कर सकते हैं आप हैं डेली रूटीन में, because बिना एक्सरसाइज का इस केस में आपका फायदा नहीं होने वाला है। Okay, so let's start. है वो अफेक्टेड हो गया है तो कैसे कैसे क्या क्या एक्सरसाइज कर सकता है, स्टार्ट करो। सो पहले पेशेंट को गाइड करते हैं। अगर राइट अफेक्टेड है तो लेफ्ट हैंड के हेल्प से इसको होल्ड करना और इसको ऊपर तक लेके जाना, जहां तक जा सकता है इसको ऊपर लेके जाना। तो स्टार्टिंग में भी थोड़ा सा रेंज कम हो सकता है, बट डेली करने में अल्टीमेटली थोड़ा रेंज इंक्रीज करता है। ओके, नीचे लेके आओ, फिर ऊपर लेके जाओ। ये सारे सिंपल एक्सरसाइज है, घर में आप कभी भी कर सकते हैं। तो बिगिनिंग में आप चाहें तो 5 बार कीजिए इसको, आप सुबह 5 बार शाम में कीजिए। ग्रेजुअली आप पर वीक एक्सरसाइज के सेशन को बढ़ा सकते हैं एज your comfort. 5 की जगह 10 कर सकते हैं आप हैं, या दिन में 2 बार की जगह आप 3 बार कर सकते हैं। सो बेस्ट होगा किसी भी एक्सरसाइज करने के पहले हम इसको सेक लें, इसकी सिकाई कर लें, हॉट फोमेंटेशन कर लें, या तो वाटर बैग से, या आपके पास रेडीमेड ऑर्थोपेडिक हीटिंग बेल्ट भी आता है उससे कर सकते हैं आप हैं, या किसी भी पानी से आप टॉवेल को गर्म पानी में डुबा करके भी आप हीट कर सकते हैं। सो हीट से फायदा क्या होता है, आपके ज्वाइंट में थोड़ा सूदिंग इफेक्ट होता है, मसल्स थोड़ा सॉफ्ट होते हैं और एक्सरसाइज करने के बाद आपको पेन नहीं करेगा। और बेस्ट होता है कि सारे एक्सरसाइज को परफॉर्म करने के बाद भी लास्ट में उसको हम हीट कर देंगे तो आपका पेन ज्यादा बढ़ेगा नहीं। ओके, चलो नेक्स्ट दिखाओ। ये हो गया आपका आगे के लिए। नेक्स्ट हम कर सकते हैं रोटेशन के लिए। अगर आप पेशेंट का रोटेशन नहीं कर पा रहा है तो दूसरे हैंड के हेल्प से आप इसको गाइड कर सकते हैं मूवमेंट कराने का। ये आप देख सकते हैं, इससे आपका रोटेशन का जो रेंज है वो इंक्रीज करेगा। ओके, थर्ड हो गया। सपोज आप इसको बाहर लेके नहीं आ पा रहे हैं, अंदर या बाहर लाने में तकलीफ हो रहा है, अगेन दूसरे हाथ के हेल्प से इसको इंटरलॉक कीजिए और अंदर और बाहर की तरफ मूव कीजिए इसको आप। हर केस में आपका एल्बो स्ट्रेट होना चाहिए।
ओके, चलिए अब एक्सटेंशन के लिए इसको हम ऐसा रखेंगे, एल्बो को 90 पे बेंड कर लेंगे और ट्राई करेंगे पीछे लेके जाने के लिए। ओके, तो जितना मैक्सिमम जा सकता है इसमें आपका जो बैक मोशन है शोल्डर का, that is extension, इसका रेंज आपका इंप्रूव करता है। ओके, नेक्स्ट हो गया। इस केस में कॉमन एक मसल्स हमारा होता है, that is the pectoral muscles. ये काफी पेशेंट में आप देखिएगा टाइट मिलता है। अगर ये टाइट मिलेगा तो आप आगे जो हाथ उठाने वाला काम है वो नहीं कर पाते हैं, तो हमें इसको भी फ्री करना होगा। जब तक इसको फ्री नहीं करेंगे आपका complete range of motion achieve नहीं होगा। तो इसको अभी मैं गाइड कर दे रहा हूँ, पेशेंट चाहे तो खुद भी घर पे आराम से कर सकता है। इस पोस्चर में रखना है। इस मसल्स का मेन काम क्या होता है, आपके आर्म को अंदर लेकर के आना और इसको इंटरनल रोटेशन कराना। तो उसका अगेंस्ट बस अपने हाथ को रखेंगे, it means abduction and external rotation. अब मैं क्या करूंगा, इसको थोड़ा सा रजिस्ट करूंगा, जहां तक जा सकता है उसको लेके जाएंगे। पेशेंट चाहे तो अपने हेल्प से या घर में किसी का हेल्प लेके कर सकता है इसको, जहां तक जा रहा है इसको लेके जाएंगे। अब हम पेशेंट को बोलेंगे इसको अंदर की तरफ लेके आने के लिए, इधर से लेके आना डायगोनल पैटर्न में। ओके, ऊपर से ऐसे अंदर की तरफ लेके जाएगा, हाँ लाइक। ओके, तो हम इसको रजिस्ट करेंगे और पेशेंट को बोलेंगे अंदर लाने के लिए, लेके जाओ नीचे अंदर डायगोनल चेस्ट की तरफ। तो डायगोनली आपको चेस्ट की तरफ लेके जाना है और आपको होल्ड करना है। 6 से 10 सेकंड के इसको रोक के रखना है। फिर हम पेशेंट को बोलेंगे रिलीज करने के लिए, लूज करने के लिए, छोड़ो। फिर हम ट्राई करते हैं बैक में लेके जाके एक नया रेंज अचीव करने का। आ गया, फिर इसको आप रोकें और पेशेंट को बोले वापस अंदर लाने के लिए, लेके जाओ, रोकना, लूज करो। ओके, सो इस एक्टिविटी से, इस एक्सरसाइज से भी काफी हद तक आपका मसल्स जो है फ्री हो जाता है और आपका रेंज देखिएगा काफी हद तक आपका इंप्रूव कर जाता है। लेट जाओ। कुछ एक्सरसाइज हम पेशेंट को लेट के बता सकते हैं। सपोज किसी को बैक पेन है या उसको बैठने में डिफिकल्टी है तो कुछ एक्सरसाइज हम घर पे बता सकते हैं, तो लेट के कर सकता है पेशेंट सेम एक्सरसाइज को। इस केस में बोलेंगे पेशेंट को अपने हेड के पीछे जहां तक हो सकता है लेके जाने की कोशिश करें। सो मे बी बिगिनिंग में रेंज कम मिलेगा आपको, लेकिन ग्रेजुअली रेंज इंप्रूव होता है। वापस हम चाहें तो यहाँ पे कोई भी वेट दे सकते हैं, कोई आपका वेट कप है या घर में जो आपका पानी का बॉटल है, कोल्ड ड्रिंक का बॉटल है, उसे पानी भर दीजिए आप, उसको दे दीजिए, पेशेंट को दे देंगे। इसका बेनिफिट क्या मिलता है, जब ये पीछे लेके जा रहा है तो ये वेट इसको और ट्राई करता है यहाँ पे स्ट्रेस डालने का, तो आपका शोल्डर का जो रेंज ऑफ मोशन है वो इंक्रीज होता है। साथ ही साथ जो मसल्स है वो भी थोड़ा स्ट्रेच होते हैं, फिर शोल्डर और इस फंक्शन में थोड़ा हेल्प करता है उसको प्रमोट करने में, ताकि रिकवरी फास्ट हो सके। तो स्टार्टिंग में वेट कम रखेंगे, ग्रेजुअली चाहे अगर पेशेंट को अच्छा लग रहा है, कंफर्ट है, तो हम वेट को बढ़ा सकते हैं। नेक्स्ट हो गया, आप इस तरह का कोई भी एक सिंपल डंडा उसको दे सकते हैं, डंडे से भी कुछ एक्सरसाइज हम कर सकते हैं। तो नॉर्मली डंडे को आपको होल्ड करना है ऐसा कि आपका शोल्डर का गैप है, इसके अराउंड हाथ को रखेंगे, थोड़ा सुंदर, ओके। अब हम सेम पेशेंट को बोलेंगे नीचे से वापस ऊपर लेके जाने के लिए। सारे एक्सरसाइज को आपको स्लोली करना है, एक खास नॉर्मल रिदम में करना है, किसी को फास्ट नहीं करना है। सो आराम से ऊपर लेके जाएंगे, फिर आराम से इसको वापस नीचे लेके आएंगे। ओके, सेकेंड हो गया साइड टू साइड, उठा के अगेन पेशेंट को बोल रहे हैं साइड टू साइड मोशन करने का। तो इस केस में आपका अगेन जो अंदर वाला एडक्शन और बाहर का एबडक्शन दोनों का रेंज इंप्रूव करेगा। ओके गुड, बहुत सिंपल है। चलिए नेक्स्ट मैं बता रहा हूं कैसे पेशेंट वॉल फिंगर एक्सरसाइज कर सकता है। इसमें पेशेंट को बोलते हैं अपने फिंगर को ऐसे चलाना और ग्रेजुअली आगे की तरफ मूव करना। ट्राई करना कि शोल्डर यहाँ टच कर जाए। शोल्डर टच कर गया, it means आपका रेंज जो है काफी हद तक इंप्रूव हो गया, नॉर्मल हो गया। यहाँ पे मैंने यूज किया फिंगर लैडर का। पेशेंट अपने घर पे दीवार पे भी कर सकता है सेम एक्टिविटीज को। ओके गुड, वापस आ जाओ। नेक्स्ट हम पेशेंट को बोल सकते हैं अपना वेट डालने के लिए आगे जाएगा और हल्का सा बॉडी वेट यहाँ डालेगा, इससे भी आपका रेंज इंप्रूव करता है। ओके चलिए नेक्स्ट मैं बता रहा हूं आपको, अगर कहीं भी घर में आपके, हम लोग अपने क्लिनिक में यूज करते हैं एक टी पुली का, अगर आपके पास नहीं है, पाइप लगा है घर में, लेकिन वो गिरना नहीं चाहिए, स्ट्रांग होना चाहिए, तो उसका हम कैसे, तो जो आपका नॉर्मल है उससे हम ट्राई करेंगे पूरा नीचे लाने का स्ट्रेट, ठीक है। तो यहां इसका लेफ्ट नॉर्मल है तो लेफ्ट से नीचे पुल करना है और जहां तक ऊपर जा सकता है उसको ऊपर लेके जाना है, ठीक है। ये भी आपका रेंज को इंप्रूव करने में हेल्प करता है। आपके पास अगर पुली है तो आप इस तरह का पुली कहीं लगा सकते हैं। इस तरह का पुली अगर आपके पास अवेलेबल है या मार्केट में मिलता है, 100-150 का मिल जाएगा आपको, तो इसको भी लगा के बड़े यहां से हाथ नीचे पीछे पीछे लगाना पड़ता है। तो इस तरह का पुली का भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप, है बहुत सिंपल है।
Next मैं कुछ स्टैंडिंग लेकर के या पानी के बोतल आप ले सकते हैं। अगर आपका राइट अफेक्टेड है आप लेफ्ट लेग को थोड़ा आगे रखेंगे, थोड़ा ऐसे रखें ताकि आपका स्पाइन अफेक्टेड ना हो, आपको बैक पेन ना हो। इस केस में क्या करना है, हल्के हाथ से, आपको झटके से नहीं करना है, बस आर्म स्विंग करना है। स्पाइन स्ट्रेट रखते हुए हल्के हाथ से इसको आगे और पीछे लाने की कोशिश करेंगे जहां तक जाता है। उसके बाद दोनों लेग को बराबर कर लें, then side to side, अंदर के लिए फिर बाहर के लिए, then अंदर के लिए फिर बाहर के लिए। ओके, थर्ड हो गया रोटेशन के लिए। सो वेट से क्या हो रहा है, जॉइंट स्पेस इंक्रीज करता है तो पेशेंट को पेन कम होता है और मूवमेंट हमारा ज्यादा हो सकता है। तो ये कुछ सिंपल एक्सरसाइज करके आप अपने कंधे के लाइफ को बढ़ा सकते हैं और जो आपका डिफिकल्टी था उसको आप क्योर कर सकते हैं। Okay, so thank you for watching my video so seriously and carefully and patiently. उम्मीद है कि इसको आप अच्छे से परफॉर्म करेंगे और अपने शोल्डर ज्वाइंट के अच्छे से केयर करेंगे और सारे एक्टिविटीज को परफॉर्म करके इसको आप नॉर्मल रखेंगे। So thanks a lot for watching my video. Thank you.